हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम मेडिसिन Classification पार्ट टू के बारे में जानेंगे। पार्ट वन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो इसमें हम जो Classification डिस्कस करेंगे वो है emetic drugs, anti emetic drugs, ठीक है, Antacids, ठीक है। तो इस तरह से हम इसमें कई सारे Classification डिस्कस करेंगे। यह वीडियो लॉन्ग होने वाली है तो इस वीडियो के चैप्टर्स दिए गए हैं, तो चैप्टर्स के अकॉर्डिंग भी आप इस वीडियो को देख सकते हो। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं classification. Emetic drug. Emetic drug जानने से पहले जानते हैं Emesis के बारे में। तो बेसिकली Emesis को ही vomiting बोलते हैं। जब कभी भी stomach में हार्मफुल सब्सटेंस यानी हानिकारक पदार्थ stomach में पहुंच जाते हैं तो उस कंडीशन में जो vomiting की प्रोसेस होती है तो उनके द्वारा उन सब्सटेंस को बाहर कर दिया जाता है, ठीक है। अब जानते हैं Emetic ड्रग के बारे में। तो ऐसे ड्रग जो कि vomiting को इंड्यूस कराते हैं यानी vomiting करवाते हैं, ठीक है, तो उन ड्रग को बोलते हैं Emetic ड्रग। तो अब Emetic ड्रग को देने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? तो जब कभी भी खाने की वजह से या फिर किसी मेडिसिन की वजह से stomach में हार्मफुल सब्सटेंस पहुंच गई यानी पॉइजन हो गया stomach में, तो उस कंडीशन में इन ड्रग को दिया जाता है ताकि जो हार्मफुल सब्सटेंस पहुंचे हैं उनको vomiting के थ्रू बाहर कर दिया जाए। या फिर किसी ने जहर ले लिया, ठीक है, जहर खा लिया, तो उस कंडीशन में भी इनको यूज किया जाता है ताकि जो पॉइजन हुआ है stomach में वो बाहर निकल जाए और उसका इफेक्ट बॉडी पर नहीं पड़े। तो इसमें जो सिरप आती है वो है ipecac Syrup, जो कि घर पर यूज नहीं कर सकते क्योंकि इसके मिसयूज से toxicity भी हो सकती है। अब इसके लिए जो होम रेमेडीज हैं, ठीक है, उनमें पहला है salt and water. तो salt and water के माध्यम से, जैसे कि warm water अगर हम लेंगे तो इससे माइल्ड Emetic होता है, ठीक है, यानी इससे जो vomiting होंगी वो माइल्ड होंगी। या फिर two spoon of common salt और इसे 500 ml warm water में मिक्स करके दे सकते हैं, इससे भी vomiting हो सकती है। मस्टर्ड सीड यानी one tablespoon one tablespoon mustard seed की इसको 250 ml warm water में मिला के दे सकते हैं, तो इससे भी vomiting हो जाएगी। Strong coffee, ठीक है, जब कभी भी नारकोटिक्स का पॉइजन होता है तो उस कंडीशन में Strong coffee दे सकते हैं, एक बेस्ट बेस्ट होम रेमेडी है, ठीक है। Activated charcoal को भी दे सकते हैं। तो ये सब होम रेमेडीज हैं जिनको vomiting कॉज कराने के लिए दे सकते हैं, तो इनसे vomiting होती है। अब इनका Classification देखते हैं साइट ऑफ action के अकॉर्डिंग। तो इसमें जो पहला है वो है सेंट्रली एक्टिंग, जिसमें मॉर्फिन आता है। पेरीफेरल एक्टिंग में आता है मस्टर्ड सीड, पोटेशियम टार्ट्रेट और हाइपरटोनिक सोडियम क्लोराइड, जो कि सेंट्रली एक्टिंग भी होता है और पेरीफेरल एक्टिंग होता है, वो है एपिकाकुआना। ऑलराइट, एंटी Emetic ड्रग, तो ऐसे ड्रग जिनको vomiting रोकने के लिए दिया जाता है, ठीक है, vomiting कम करने के लिए दिया जाता है, तो उन्हें बोलते हैं एंटी Emetic. जैसे कि जब हम ट्रैवल करते हैं तो उसकी वजह से vomiting होती है, तो उस कंडीशन में एंटी Emetic को दिया जाता है। मोशन सिकनेस, ठीक है, मॉर्निंग सिकनेस होती है प्रेगनेंसी में, तो उस कंडीशन में इनको दिया जाता है। stomach stomach फ्लू की वजह से जो vomiting होती है तब भी इनको दिया जाता है। अदर इन्फेक्शन यानी बैक्टीरिया की वजह से कोई इन्फेक्शन होता है जैसे कि टाइफाइड वगैरह, तो उस कंडीशन में जो vomiting होती है तो तब भी इन मेडिसिन का या एंटी Emetic ड्रग का यूज किया जाता है। इसका Classification देखें तो इसके Classification में पहला है एच वन एंटी हिस्टामिनिक्स, ठीक है, तो इसमें सब जो पॉपुलर है वो है डाइफेनहाइड्रामाइन, ठीक है, और एंटीकोलिनर्जिक में जो पॉपुलर है वो डाइसाइक्लोमाइन, और प्रोकाइनो प्रोकाइनेटिक ड्रग में जो पॉपुलर है वो है डोमपरिडोन, ठीक है। तो ये है इसका Classification. और इसका जो अगला Classification है वो है न्यूरोलेप्टिक्स। तो न्यूरोलेप्टिक्स में जो आता है वो है क्लोरप्रोमेजिन, ऑलराइट, और फाइव एच थ्री एंटागोनिस्ट में जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है और सबसे ज़्यादा दिया जाता है vomiting रोकने के लिए वो है ऑन्डेसेट्रॉन, ठीक है, या ओंडासेट्रॉन। तो इसका यूज वाइडली किया जाता है, सबसे ज़्यादा यूज इसका ही किया जाता है। और अदर भी है इसमें जैसे कि डेक्सामेथासोन, ठीक है। तो ये थे इसकी Classification. यहाँ पे आप देख सकते हैं vomikind टैबलेट है ये, जो कि टू एम जी में है, और इसमें है ओंडासेट्रॉन जो कि vomiting को रोकने के लिए दिया जाता है। अब जानते हैं कि इनका यूज कैसे किया जाता है। जैसे कि कैंसर या कीमोथेरेपी की वजह से जो vomiting होती है तो उस कंडीशन में ओंडासेट्रॉन का यूज किया जाता है। मोशन सिकनेस में हायोसिन और मॉर्निंग सिकनेस में साइक्लिजाइन, और पोस्ट ऑपरेटिव vomiting यानी ऑपरेशन के बाद जो vomiting होती है तो उस कंडीशन में प्रोमेथेजिन का, लीवोपोडा की वजह से जो vomiting होती है उसमें डोमपरिडोन, या गैस्ट्रो ईसोफेगल रिफ्लेक्स डिसीज़ जो होता है उसमें मेटोक्लोप्राइड का यूज किया जाता है vomiting रोकने के लिए, ठीक है। Antacid या एंटी एसिड के बारे में जानते हैं। तो जब कभी भी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में एसिड का अमाउंट ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, तो उस एसिड के अमाउंट की वजह से बर्न होता है, जलन होती है, तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए जो मेडिसिन दी जाती हैं उनको बोलते हैं Antacid, ठीक है। तो ये हमको रिलीफ देती हैं, जैसे कि जब हार्ट बर्न होता है, ठीक है, हार्ट बर्न होता है या stomach बर्न होता है तो उस कंडीशन में ये दी जाती हैं। कभी-कभी ये हमको अल्सर में भी दी जाती हैं, जैसे कि यहाँ पर ये है stomach, ठीक है। अब ज़्यादा दिनों तक यहाँ पर अगर एसिड निकलेगा तो उसकी वजह से अल्सर हो जाएंगे, तो एक तरह से ये हमको अल्सर से भी प्रिवेंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जब कभी भी एसिड का जो अमाउंट ज़्यादा हो जाता है तो उस कंडीशन में इनका यूज किया जाता है Antacid का, जिसमें कि एग्जांपल हैं जैसे कि एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, एल्यूमिनियम फॉस्फेट, और भी आप यहाँ पर एग्जांपल देख सकते हैं।
और इसका एग्जांपल है कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, और कुछ हिस्टामाइंस भी होते हैं, ठीक है, और साइमेटिडीन भी होती हैं। और इसमें जो सबसे पॉपुलर हैं वो है रेनिटिडीन और फेमेटोडीन, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं आप aciloc, aciloc में जो मेन कंपाउंड होता है वो होता है रेनिटिडीन, तो ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर है इसकी। और उसके बाद जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है वो है फेमिटोडीन, ठीक है। तो ये दो जो Antacid है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। और यहाँ पर एक डाइजिन, डाइजिन भी काफ़ी पॉपुलर Antacid है। तो इनका यूज कब किया जाता है? Antacid का यूज जब कभी भी stomach में एसिड का अमाउंट ज़्यादा हो जाता है तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए Antacid का उपयोग किया जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से हार्टबर्न यानी चेस्ट में दर्द होता है, ठीक है, चेस्ट के पास दर्द होता है, तो उस कंडीशन में इनका यूज किया जाता है। अगला है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स। तो जब कभी भी गैस्ट्रिक एसिड का प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, तो उस कंडीशन में इसका उपयोग किया जाता है। गैस्ट्रिक एसिड के प्रोडक्शन को कम करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। लेकिन जो Antacid होते हैं तो Antacid का उपयोग भी गैस्ट्रिक एसिड में किया जाता है, लेकिन उनका उपयोग गैस्ट्रिक एसिड जब निकलता है तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए किया जाता है, लेकिन प्रोटॉन पंप के द्वारा उसके प्रोडक्शन को कम किया जाता है, ठीक है। तो जो प्रोटॉन पंप्स इनहिबिटर्स होते हैं ये प्रोटॉन पंप को इनहिबिट करते हैं, यानी प्रोटॉन पंप की जो एक्टिविटीज होती हैं उनको इनहिबिट करते हैं, उनको बंद करते हैं, जिसकी वजह से जो एसिड का प्रोडक्शन है वो कम हो जाता है, ठीक है। तो पांच तरह के जो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स आते हैं, जिसमें से पहला है ओमेप्राजोल, दूसरा है ईसोमेप्राजोल, तीसरा पेंटोप्राजोल और चौथा लेंसोप्राजोल और पांचवा रेबेप्राजोल, ठीक है। तो ये थे प्रोटॉन पंप इनहिबिटर जिनका उपयोग गैस्ट्रिक एसिड के प्रोडक्शन को कम करने के लिए किया जाता है। अब जानते हैं कि क्या कॉज होते हैं, किस वजह से गैस्ट्रिक एसिड ज़्यादा रिलीज होता है, ठीक है। तो उसमें से पहला है अल्कोहल, यानी ड्रिंकिंग करते हैं तो उस कंडीशन में ये ज़्यादा रिलीज हो सकता है। स्मोकिंग में कोई कोई खाना ऐसा होता है जिसकी वजह से इसका रिलीज भी ज़्यादा हो जाता है गैस्ट्रिक एसिड का, ठीक है। और दवाइयों की वजह से भी हो सकता है, कुछ दवाइयाँ होती हैं जिनकी वजह से एसिडिटी हो सकती है, एसिड का रिलीज ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। इसलिए मेडिसिन के साथ भी पीपीआई दी जाती है, ठीक है। स्ट्रेस जब लेते हैं तो उस कंडीशन में भी जो गैस्ट्रिक एसिड का लेवल है वो ज़्यादा हो सकता है। अल्सर की कंडीशन में और भी कई सारी कंडीशंस हैं जिस कंडीशन में जो गैस्ट्रिक एसिड है उसका लेवल ज़्यादा हो सकता है। ऑलराइट, एंटी कॉन्स्टिपेशन ड्रग, ऐसे मेडिसिन या ऐसे ड्रग्स जिनका उपयोग कॉन्स्टिपेशन की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है, ठीक है, तो इन्हें बोलते हैं एंटी कॉन्स्टिपेशनल ड्रग। तो अब जानते हैं कॉन्स्टिपेशन क्या होता है। कॉन्स्टिपेशन एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें स्टूल यानी मल जो होता है वो हार्ड हो जाता है और ड्राई हो जाता है, जिसकी वजह से उसको इंटेस्टाइन में पास होने में काफ़ी प्रॉब्लम्स होती हैं, डिफ़िकल्टी होती हैं, जिसकी वजह से इंटेस्टाइन में स्टूल को पास होने वाले बाउल मूवमेंट्स नहीं हो पाते, ठीक है, जिसकी वजह से दर्द होता है और अनकम्फर्टेबल फील रहता है। तो ऐसी कंडीशन को बोलते हैं कॉन्स्टिपेशन या कब्ज। अब इसमें जो ड्रग की कैटेगरी है वो दो टाइप्स की होती हैं। पहला है लैक्सेटिव्स। तो लैक्सेटिव्स जो action होता है इनका वो माइल्ड रहता है। इनका जो फंक्शन है वो है स्टूल को सॉफ्ट बनाना, सॉफ्ट करना, ठीक है। और अगला इसमें पगेटिव्स। तो पगेटिव्स action में स्ट्रॉन्ग रहती हैं और ये स्टूल को ड्राई नहीं रहने देती, यानी उसमें फ्लूइड मिला देती हैं, ठीक है, फ्लूइड का इवैक्यूएशन कर देती हैं। ऑलराइट, अब इसमें देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। तो इसमें जो पहला एग्जाम्पल है वो है बल्क फॉर्मिंग लैक्सेटिव्स, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, स्टूल को बल्कि बना देंगे, ठीक है। तो बल्कि जो स्टूल होता है उसमें फ्लूइड ज़्यादा रहता है, लिक्विड ज़्यादा रहता है, ठीक है, जिसकी वजह से उसको पास होने में कोई प्रॉब्लम नहीं रहती, इंटेस्टाइन में आसानी से पास हो जाता है। जितना ज़्यादा फ्लूइड होगा तो उतना ही वो इंटेस्टाइन में आसानी से पास हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये ठीक करते हैं। इसमें एग्जाम्पल है डाइटरी फाइबर, यानी कोई डाइट ऐसी होती है जिसमें फाइबर ज़्यादा होते हैं तो वो भी लेनी चाहिए। ब्रेन और स्पेगुआ और मिथाइल सेलुलोज, तो ये सब बल्क फॉर्मेशन करते हैं स्टूल में, ठीक है। अगला है स्टूल सॉफ्टनर। ये बना देंगे स्टूल को सॉफ्ट, जैसे कि डॉक्यूसेट, ठीक है, और लिक्विड पैराफिन और कैस्टर ऑयल। तो ये सब स्टूल को सॉफ्ट बनाते हैं। अगला है स्टिमुलेंट पगेटिव। तो स्टिमुलेंट पगेटिव जो होते हैं वो क्या करते हैं, जो इंटेस्टाइन में वाटर इन्फ्लक्स होते हैं उसको प्रमोट करते हैं, ठीक है। अगर वाटर इन्फ्लक्स प्रमोट हो जाते हैं तो उसकी वजह से जो इंटेस्टाइन में वाल मूवमेंट होते हैं वो भी प्रमोट हो जाते हैं, तो आसानी से बाउल मूवमेंट हो जाएंगे तो कब्ज जैसी प्रॉब्लम फिर नहीं रहेगी, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, वाटर इन्फ्लक्स को प्रमोट करके और बाउल मूवमेंट को प्रमोट करते हैं, ठीक है। बाउल मूवमेंट जैसा कि मैंने बताया कि इंटेस्टाइन में स्टूल को पास होने के लिए जो मूवमेंट होते हैं उन्हें बाउल मूवमेंट्स बोलते हैं। इसमें पहला है डाइफिनाइल मेथेन्स। डाइफिनाइल में डाइफिनाइल मेथेन्स में कुछ एग्जांपल्स हैं जैसे कि फिनोलफाइलिन, ठीक है, बिस्कोडाइल, जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये है फिनोलफाइलिन और ये है बिस्कोडाइल, ठीक है। तो इसका उपयोग भी कब्ज में किया जाता है। अब इसमें बी कैटेगरी का है वो है एंथ्राक्विनोन्स, इसमें आता है सेना और कैम्फेरा करकदा, ठीक है, और जलाब, ये सब आप देख पा रहे हैं। ये सब इनको हर्बल भी माना जा सकता है, जैसे कि कायम चूर्ण और दिव्य उदरकल्प चूर्ण, ठीक है। तो ये सब भी कब्ज में उपयोग किया जाता है। और ये क्या करते हैं, जो वाटर इन्फ्लक्स होता है उसको प्रमोट करते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से जो बाल मूवमेंट्स होते हैं वो भी प्रमोट हो जाते हैं इंटेस्टाइन में।
अगली कैटेगरी इसमें सी कैटेगरी है, वो है five H T four agonist, इसमें आता है प्रूकेलोप्राइड। और अगली जो कैटेगरी है डी कैटेगरी, वो है डी टू एंटागोनिस्ट, इसमें आता है मेटोक्लोप्रामाइड, ठीक है। और अगली कैटेगरी आती है वो है मैक्रोलाइड्स में आते हैं इसका एरिथ्रोमाइसिन। तो ये सब क्या करेंगे, ये सब इंटेस्टाइन में जो वाटर इन्फ्लक्स होता है उसको प्रमोट करते हैं, उसको प्रमोट करके जो कॉन्स्टिपेशन की समस्या होती है उसको ठीक करते हैं, ठीक है। इसी में अगला है ऑस्मेटिक फगेटिव। तो ऑस्मेटिक फगेटिव कैसे काम करते हैं, हालांकि ये इंटेस्टाइन के द्वारा एब्जॉर्ब नहीं होते, लेकिन ये क्या करेंगे, जो इंटेस्टाइन में बाउल मूवमेंट्स होते हैं उनको इंक्रीज कर देती हैं, ठीक है, इनडायरेक्टली उनको बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो इनमें कुछ एग्जांपल्स हैं जैसे कि लैक्टुलोज, ठीक है, ये लैक्टुलोज अक्सर देखा होगा आपने, लैक्टुलोज का सॉल्यूशन काफ़ी पॉपुलर है, और शार्बिटोल वगैरह, तो इसके एग्जाम्पल्स हैं। All right, anti constipation medicine में जो लास्ट की टू कैटेगरीज हैं वो हैं क्लोराइड सेक्रेटरी एजेंट्स और ओपियोइड्स रिसेप्टर एंटागोनिस्ट, ठीक है। तो इसमें क्लोराइड सेक्रेटरी का जो एग्जांपल है वो है लिनाक्लोटाइड, और ओपियोइड्स का कुछ एग्जांपल है जैसे कि डोम्पिडोन, ठीक है। तो ये सब क्या थे, ऐसे मेडिसिन थे जो कि कॉन्स्टिपेशन को ठीक करने के लिए किया जाता है और इनको बोलते हैं anti constipation drug. All right, diarrhoeal drug, anti diarrhoeal drug ऐसे मेडिसिन होते हैं जिनका उपयोग जो डायरिया होता है उसको ठीक करने के लिए किया जाता है। ऑल राइट, इसमें कई सारी कैटेगरी होती हैं जिसमें से हम पहला जो treatment का देखेंगे वो है फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट treatment. जब कभी डायरिया होता है तो उस कंडीशन में जो फ्लूइड का लेवल होता है शरीर में, यानी शरीर में जो शरीर को हाइड्रेट रखना होता है, यानी उसमें पानी की मात्रा ज़्यादा लेनी होती है, ठीक है। और जो इलेक्ट्रोलाइट्स की वैल्यू होती है उनको भी अच्छे से मेंटेन रखना पड़ता है। तो उसके लिए आता है ओ आर एस, यानी ओरल रिहाइड्रेशन सस्पेंशन, ठीक है। तो उसका उपयोग भी कर सकते हैं कब, फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट्स के treatment के लिए डायरिया के दौरान, ठीक है। तो इसमें जो डब्ल्यू एच ओ का फॉर्मूला है ओ आर एस के लिए वो है N A C L two point six gram, K C L one point five gram, इसी तरह से वाटर इसमें वन लीटर। बच्चों में जो डायरिया होता है उसके लिए जिंक का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। जिंक के जो सप्लीमेंट सिरप आते हैं तो बच्चों में इसका उपयोग कर सकते हैं डायरिया के लिए। अब इसके लिए डायरिया के लिए नेचुरल रेमेडीज देखते हैं। तो इसमें सबसे पहला है कि मतलब पानी ज़्यादा पीना चाहिए, ठीक है। और जो कॉफ़ी वगैरह होती हैं और डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं उनका उपयोग नहीं करना चाहिए। और फूड, अच्छे फूड्स खाने चाहिए जैसे कि बनाना वगैरह, तो ये सब अच्छे फूड्स खाने चाहिए। और प्रोबायोटिक्स प्रोबायोटिक्स जो होते हैं जैसे कि दही वगैरह, तो इन सबको खाना चाहिए, ठीक है। तो इससे रिलीफ मिलता है डायरिया में। ऑलराइट, और जैसा कभी मैंने बताया ओ आर एस, ठीक है, तो उसका भी उपयोग करना चाहिए जब माइल्ड डायरिया हो तो।
डायरिया में यूज होने वाली एंटीबायोटिक्स, तो जब कभी भी ट्रेवलर डायरिया या फिर बैक्टीरिया की वजह से जो डायरिया होता है तो उन उस कंडीशन में एंटीबायोटिक्स का उपयोग करते हैं, जैसे कि सिप्रोफ्लोक्सासिन, डॉक्सीसाइक्लिन, नॉरफ्लोक्सासिन। तो ये सब एंटीबायोटिक्स देख पा रहे हैं, तो इनका उपयोग डायरिया के दौरान कर सकते हैं, ठीक है। तो इनका उपयोग सीवियर डायरिया में किया जाता है। माइल्ड माइल्ड जो डायरिया होता है उसमें तो नॉर्मली ओ आर एस से और जो होम रेमेडीज होती हैं उनसे ठीक हो जाता है वो, ठीक है। अगला है anti secretory drug for diarrhoea. तो इसमें कुछ एग्जांपल्स हैं जैसे कि सल्फासेलेजाइन और मिसालेजाइन, ठीक है। तो इसके एग्जांपल हैं, इनका उपयोग भी डायरिया को ठीक करने के लिए किया जाता है। अगला है anti motility drug for diarrhoea. तो इसमें मेनली ओपिएट्स आते हैं जैसे कि कोडीन, लोप्रामाइड और डाइफेनॉक्सिलेट एट्रोपिन, ठीक है। तो ये दोनों एक कॉम्बिनेशन के साथ आते हैं यहाँ पे, ठीक है। और अगला है इसमें एब्जॉर्बेंट्स फॉर डायरिया। तो इसमें आता है इसापेगुला और मिथाइल सेलुलोज, ठीक है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो ये थे कुछ मेडिसिन डायरिया को ठीक करने के लिए। बाकी हम डायरिया चैप्टर जब पढ़ेंगे तो उस, उस चैप्टर में इन सभी मेडिसिन के बारे में एक एक डिटेल्स जानेंगे और जानेंगे कैसे काम करते हैं। ऑलराइट, अब देखते हैं एंटी फ्लैटुलेंट्स के बारे में। तो ये वो मेडिसिन होते हैं जिनका उपयोग gas को ठीक करने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो इसमें जो एग्जांपल है वो है सिमेथिकॉन, ठीक है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं सिमेथिकॉन टैबलेट, ठीक है। तो ये है एंटी gas, तो इनको एंटी gas भी बोला जाता है। और एंटी gas के रूप में Antacid का भी उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यह है डाइजेल, तो इसका उपयोग भी gas को ठीक करने के लिए किया जाता है। और इसके लिए जो हर्बल रेमेडीज आती हैं वो है त्रिफला चूर्ण, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं डाबर का त्रिफला चूर्ण है, और आरडे जो होते हैं, ठीक है, इनका उपयोग कर सकते हैं, और अजवाइन का उपयोग कर सकते हैं, और भी कई सारी होम रेमेडीज होती हैं तो उनका उपयोग gas को ठीक करने के लिए किया जाता है। ऑलराइट, तो ये था Classification सीरीज का पार्ट टू। आई होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर करें। यदि आपको ऐसी और वीडियो देखनी है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगली वीडियो में।